गुड बॉर्णिंग स्टुडेंट्स बेटा टूदे विल दू एक्सराइज 7.5 सम नंबर वन फिल इन दे ब्लैंक देखिए फर्स्ट पार्ट इस 25.35 और 8.47 देखिए सबसे पहले हमने लेफ्ट हैंड साइड के डिजर्स देखने है 25 है और 8 है दोलों में से कौनसा नंबर बढ़ा है 25 तो आपका पूट साइन इधर आ जाएगा जो नंबर बढ़ा है उससाइड आता ना साइन यह आपने बुक्त पे करना है सेकिंड पार्ट देखिए 20.695 और 20.93 अब देखिए यह त्री डिजट है और यह टूट डिजट है कई बर स्टूडेंस क्या करते हैं इ आपने इसको भी लाइक डेसिमल बना देना लाइक डेसिमल क्या होते हैं कि डेसिमल के आगे जितने डिजट हैं दूसरे नंबर के भी डेसिमल के आगे आपने सेम नंबर आफ डिजट बना देना है 695 और 930 आपका पूट साइन का साइन इस साइड आ जाएगा ओके बैटा नेक्स्ट है 0.39 और 0.72 देखिए दोनों में से कौनसा नंबर बढ़ा है ये लेफ्ट हैंड साइड है ये राइट हैंड साइड है 39 के 72 72 तो ये इसका पुट साइन का साइन हिदर आजाएगा नेक्स्ट देखिए बैटा 0.109 और 0.83 अब देखिए ये 3 डिजट है इसको पहले हम 3 डिजट बना देंगे ठीक है बैटा तो अब इसका साइन कहां पर आ जाएगा 109 बढ़ा है के 830 बढ़ा है इधर आ जाएगा उसके बाद है 0.236 और 0.201 तो ये आपको दिख रहा है कि ये वाला नंबर बढ़ा है उसके बाद है बैटा 93 और 99 इसका इस साइड आ जाएगा पुट साइगा अब next sum जो है वह हम करेंगे notebook पे which is greater तो इसका heading कुछ इस तरह से आ जाएगा 7.5 विच इस ग्रेटर ये आपने नंबर लिखा ये दोनों नंबर पहले से ही like decimal है तो आप क्या करेंगे आप देखेंगे 008 और 800 पहले 1 था यहां पे भी 1 है तो ये सेम नंबर है तो इसका पू 3.3 और 3.300 अब पहले हम इसको किसमे कनवर्ट करेंगे like decimal में चीक है अब देखें दोनों equal आ गए इसका पूटसाइन ऐसे आ गया therefore 3.3 आंसर आपने इसी form में देना है is equal to 3.300 clear third part is 5.64 और 5.603 देखें इसको like decimal में कनवर्ट किया अब यहां पर 5603 यह 640 इदर आ गया therefore इस वन इस ग्रेटर अब यहां पर बेटर स्पेस है आपके भी रिजिस्टर पर स्पेस होगी आप फूर्थ पार्ट यहां पर कर लोगे 1.5 और 1.50 देखें अब आप कैसे करेंगे पहले इसको like decimal में कनवर्ट क्या like decimal जितने decimal के आगे desert है जो greater number है उसमें आपने कनवर्ट करने यह वन डिजट है यह जो जितने greater number है उसमें कनवर्ट किया is equal to यह सेम आगया therefore 1.5 is equal to 1.50 फिफ्थ पार्ट इस 1.431 और 1.439 यह देखें पहले से ही like decimal में है तो यह आ जाएगा this number is greater 6 part 0.5 और 0.05 देखें अब 0.5 यहाँ पे आ गया 0 यहाँ पे है 0.05 देखें 50 बड़ा है फाइव में से तो इधर साहीं आ गया therefore 0.5 greater than 0.05 यह बटा आज हमारी हो गई 7.5 exercise tomorrow we will do exercise 7.6